नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Reading Lovers पर। दोस्तों, आज हम करने वाले हैं general science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और दोस्तों, अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं और इस वीडियो पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी प्राप्त कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या जो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है वहां पर जाकर जो अभी तक की जितनी वीडियो है उन सभी को आप देख सकते हैं। और दोस्तों, इस वीडियो में हम इकतालीस से साठ महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कोयले की किस किस्म में मूल पादप द्रव्य के जो अभिज्ञेय अवशेष पाए जाते हैं? तो ये जो कोयला होता है इसकी कौन सी किस्म है जिसमें ये अभिज्ञेय अवशेष पाए जाते हैं? ऑप्शन है एंथ्रेसाइट, लिग्नाइट, पीटू या bitumen. Right answer option C. Peat कोयला जो होता है इसमें मूल पादप द्रव्य के जो अभिज्ञेय अवशेष होते हैं ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ का आधा जीवन चार महीने का होता है, तो उसका जो ये तीन चौथाई भाग है ये कितने महीने में नष्ट हो जाता है? ऑप्शन है छः महीने में, आठ महीने में, बारह महीने में या चार महीने में। राइट आंसर ऑप्शन बी, आठ महीने। ये जो रेडियो सक्रिय जो पदार्थ होता है इसका आधा जीवन तो जो है चार महीने का होता है और उसके बाद का जो तीन चौथाई भाग है ये आठ महीने में नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने एक महत्वपूर्ण नैदानिक यंत्र के एमआरआई के विकास में सहायता की और उसके लिए उन्हें जो है नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया? ऑप्शन है Sydney Brenner, Paul C Lauterbur, Johnny स्टल सल्टन या H Robert Howartz. Right answer option B, Paul C Lauterbur. तो ये जो व्यक्ति हैं पॉल सी लोटरबर्ग, इन्होंने एक महत्वपूर्ण नैदानिक यंत्र जिसे एमआरआई के विकास में सहायता की और उसके लिए जो इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट है, न्यूक्लियर रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है इसमें जो भारी जल होता है उसका प्रयोग किस रूप में होता है? ऑप्शन है शीतलक के रूप में, ईंधन के रूप में, नियामक के रूप में या इनमें से कोई नहीं। न्यूक्ल-, जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है इसमें जो भारी जल होता है इसका प्रयोग जो है नियामक के रूप में होता है। Right answer option C.
नेक्स्ट है परमाणु रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन। ये जो परमाणु रिएक्टर होते हैं इसमें कौन से ईंधन का जो प्रयोग होता है? ऑप्शन है कोयला, पेट्रोल, जलने वाली गैस या यूरेनियम। तो ये जो परमाणु जो रिएक्टर होते हैं इसमें जो यूरेनियम का प्रयोग होता है। राइट आंसर ऑप्शन डी। जो ये पेट्रोल होते हैं इसका जो प्रयोग है ये वाहनों में होता है, और कोयला का प्रयोग जो है भट्टियों में या कोई जो स्टीम वाले जो इंजन होते हैं उनमें इसका प्रयोग किया जाता है, लेकिन जो ये परमाणु रिएक्टर है इसमें यूरेनियम का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है नाभिकीय रिएक्टर में ग्रेफाइट का प्रयोग। तो ये जो ग्रेफाइट है इसका प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर में किस रूप में होता है? ईंधन के रूप में, स्नेहक के रूप में, विमंदक के रूप में या विद्युत रोधी के रूप में। राइट आंसर है ऑप्शन सी। तो नाभिकीय जो रिएक्टर होता है इसमें जो ग्रेफाइट होता है इसका प्रयोग विमंदक के रूप में प्रयोग होता है। नेक्स्ट है ऑटोमोबाइल वाहनों के द्वारा निष्कासित मुख्य जो नुकसानदेह गैस है ये जो वायु को प्रदूषण करती है, तो ये गैस कौन सी है? तो ये जो ऑटोमोबाइल जो होते हैं वाहन, कार, बस या जो भी पेट्रोल डीजल से जो वाहन चलते हैं, तो उनमें से जो है एक गैस निकलती है जो वायु को प्रदूषण करती है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक होती है। तो कौन सी गैस है? ऑप्शन है carbon monoxide, methane, carbon dioxide या ओजोन गैस। राइट आंसर है option A, carbon monoxide gas जो होती है ये वायु प्रदूषण भी बहुत करती है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी जो है ये हानिकारक होती है। Right answer option A. Next question है भारत में निर्मित कौन सा जो मध्यवर्ती परास परमाणु क्षमता योग्य प्रक्षेप अस्त्र। तो ये जो प्रक्षेप अस्त्र होता है जो फेंक के चलाया जाता है, तो यहाँ पर जो है भारत में कौन सा जो है मध्यवर्ती परास परमाणु क्षमता योग्य प्रक्षेप अस्त्र है? ऑप्शन है अग्नि, पृथ्वी, नाग या त्रिशूल। राइट आंसर है ऑप्शन ए अग्नि। जो मिसाइल है ये एक जो है मध्यवर्ती परास परमाणु क्षमता योग्य की एक प्रक्षेप अस्त्र है, अग्नि एक मिसाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाभिकीय रिएक्टर में इनमें से कौन सा ईंधन काम करता है? तो नाभिकीय जो रिएक्टर होगा कौन सा ईंधन इनमें से काम करेगा? ऑप्शन है कोयला, यूरेनियम, रेडियम या डीजल। तो इसमें जो यूरेनियम का प्रयोग होता है। दोस्तों जो एग्जाम होता है उसमें क्वेश्चन को इस प्रकार से दिया जाता है कि आप जो उसमें उलझ जाते हैं। क्वेश्चन जो है वही होता है आपका पढ़ा हुआ, लेकिन उसकी जो लाइनें हैं उसको आगे पीछे कर दिया जाता है।
तो आपको जो है इन क्वेश्चनों को अच्छे से या, याद करना है, क्योंकि इनमें भी जो आपको इसी प्रकार के जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। तो ये जो नाभिकीय रिएक्टर होता है इसमें कौन से ईंधन का प्रयोग होता है? तो इसमें जो यूरेनियम होता है इसका प्रयोग होता है। नेक्स्ट है ज्यामिति के जनक। तो ये जो ज्यामिति है इसके जो खोज है या जनक है ये कौन थे? ऑप्शन है पाइथागोरस, यूक्लिड, अरस्तु या Kepler. Right answer option B Euclid. तो ज्यामिति के जो जनक है ये यूक्लिड हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से उन रेखाओं को क्या कहा जाता है जो उन स्थान पर मिलती है जहाँ बहुत ज़्यादा जो है ये जो तड़ित झंझा आती है। तो कौन सी रेखाएं हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा तड़ित झंझा आती है? ऑप्शन है आइसोहाइटस, आइसोक्रोन्स, आइसोब्रोन्स या आइसोफिन्स। ये होती है isobolts. Right answer option C. तो ये जो है आइसोब्रोन्स जो ऐसी रेखाएं हैं ये उन स्थानों पर मिलती है जहाँ बहुत ज़्यादा जो है तड़ित झंझा आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तापमान घटने के साथ साथ किस वस्तु का प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो किसी वस्तु का जैसे जैसे तापमान घटता है तो उसके प्रतिरोध पर क्या असर पड़ेगा? ऑप्शन है घटता जाता है, बढ़ता जाता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, या शुरू में वो घट जाएगा और उसके बाद जो है बढ़ जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन ए, तापमान घटने के साथ साथ किसी वस्तु का जो प्रतिरोध है वो भी घट जाता है। नेक्स्ट है पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार। ये जो सीमेंट है इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है Leonardo da Vinci, Denis Gosson, Joseph Aspdin या Percy L Spencer. Right answer है ऑप्शन सी जोसेफ एस्पीडन। तो पोर्टलैंड सीमेंट का जो आविष्कार है ये जोसेफ एस्पीडन के द्वारा किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है भारत की पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करने वाली पहली सफलतापूर्वक विकसित देशज मिसाइल। देशज का अर्थ होता है जो अपने ही देश में विकसित होती है, बनाई गई होती है। तो ये जो पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करने वाली जो सफलतापूर्वक विकसित देसी अर्थात अपने देश में बनाई हुई मिसाइल इनमें से कौन सी है? ऑप्शन है अग्नि, पृथ्वी, नाग या आकाश। तो ये जो पृथ्वी मिसाइल है ये सतह से अर्थात पृथ्वी से पृथ्वी पर, सतह से सतह पर मार करने वाली और सफलतापूर्वक जो विकसित अपने देश में बनाई हुई मिसाइल है। और हाल ही में भी जो उड़ीसा का जो बालासोर स्थान है वहाँ से जो अभ्यास मिसाइल है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम के विस्फोट में भारी मात्रा में ऊर्जा किसके कारण निकलती है? तो ये जो जब परमाणु बम जो विस्फोट होता है तो उसमें अत्यधिक मात्रा में जो ऊर्जा निकलती है तो उसका क्या कारण है? ऑप्शन है द्रव्य का ऊर्जा में परिवर्तन होना, रासायनिक ऊर्जा का ताप ऊर्जा में परिवर्तन होना, यांत्रिक ऊर्जा का नाभिकीय ऊर्जा में परिवर्तन होना या नाइट्रोजन का प्रोटॉन में परिवर्तन होना। राइट आंसर है ऑप्शन ए, द्रव्य का ऊर्जा में परिवर्तन होना। परमाणु बम के जब विस्फोट होता है तो उसमें अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा निकलती है तो उसका कारण है कि जो द्रव्य होता है उसका ऊर्जा में परिवर्तन होना। हमारा अगला क्वेश्चन है, अल्फ्रेड नोबेल को जो नोबेल पुरस्कार वितरण हेतु एक निधि स्थापित करने के लिए धनराशि किस आविष्कार से मिली थी? तो ये जो अल्फ्रेड नोबेल जो थे इन्होंने जो है ये नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की थी और तभी से जो है ये नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और हाल ही में भी जो है दो व्यक्तियों को जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो यहाँ पर ये जो इनके अतिरिक्त और कौन सा आविष्कार जो है इन्होंने किया था? ऑप्शन है स्टीम इंजन का, ऑटोमोबाइल का, डायनामाइट का या टेलीफोन का। राइट आंसर है ऑप्शन सी, डायनामाइट। तो ये जो अल्फ्रेड नोबेल जो थे इन्होंने नोबेल पुरस्कार और जो डायनामाइट है इसका आविष्कार किया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय विखंडन के दौरान श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉनों का अवशोषण करने के लिए प्रयुक्त दो तत्व। तो ये जो जो दो तत्व है कौन से हैं? ऑप्शन है बोरॉन और कैडमियम, बोरॉन और प्लूटोनियम, कैडमियम और यूरेनियम या यूरेनियम और बोरॉन। राइट आंसर है ऑप्शन ए, बोरॉन और कैडमियम। तो ये जो नाभिकीय जो विखंडन होता है इसके दौरान श्रृंखला अभिक्रिया को जो नियंत्रित करने के लिए जो बोरॉन और जो कैडमियम होता है इन दो तत्वों का प्रयोग होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारी वाहन, ये जो भारी मोटर वाहन है इनके लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है तो इसका क्या कारण है? तो ये जो भारी वाहन जो होते हैं बस, ट्रैक्टर या जो अधिक भार को वहन करते हैं रेल, तो इनके लिए जो है डीजल तेल का ही अधिक प्रयोग किया जाता है तो इसका क्या कारण है? ऑप्शन है यह सस्ता होता है, इंजनों को कम नुकसान पहुंचाता है, उसमें अधिक क्षमता होती है या उसमें ईंधन की बचत होती है या कच्चे माल से उसका अधिक उत्पादन होता है। राइट आंसर है ऑप्शन सी। तो भारी वाहन जो होते हैं उनमें डीजल का जो अधिक प्रयोग करने का जो कारण है कि उसमें अधिक जो क्षमता होती है अर्थात पावर जो उसमें ज़्यादा होती है और उससे ईंधन की बचत भी होती है। यही कारण है कि जो भारी वाहन होते हैं उसमें डीजल इंजन का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह धातु कौन सी है जो पानी को अत्यधिक प्रदूषित करती है? तो इसमें वो कौन सी धातु है जो पानी को ज़्यादा मात्रा में प्रदूषित करती है? ऑप्शन है आर्सेनिक, सीसा, पोटेशियम या मैग्नीशियम। राइट आंसर है ऑप्शन ए, आर्सेनिक। तो ये जो आर्सेनिक एक ऐसी धातु है जो पानी को अत्यधिक मात्रा में प्रदूषित करती है। नेक्स्ट है और हमारा आज का अंतिम प्रश्न है, यूरेनियम विखंडन की जो सतत प्रक्रिया उसको जारी रखने में किस कण की ज़रूरत होती है? ये जो यूरेनियम का जो विखंडन होता है इसमें, इसको अगर हम जारी रखते हैं तो किस कण की इसमें ज़रूरत होती है? ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन सी, न्यूट्रॉन। तो ये जो यूरेनियम के जो विखंडन है इसकी सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए जो न्यूट्रॉन होते हैं इन कणों की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के general science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।